पर इसके बारे में कोई भी पेपर प्रूफ नहीं दिखाया जाता जिसको हम देखकर ये यकीन कर सके। इन तीनों पॉइंट्स का इस्तेमाल सबसे ज्यादा चार सौ पाँच सौ करोड़ की फिल्में या प्रोपागेंडा फिल्मों के लिए किया जाता है। कंट्रोवर्सी, बॉयकॉट, बॉक्स ऑफिस, यही फॉर्मूला आजकल की Bollywood movies में काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। ये बात एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको दस बीस साल पुरानी हिस्ट्री बताने वाला नहीं हूं। मैं आपको सिर्फ दो साल में जितनी भी सक्सेसफुल मूवीज रिलीज हुई हैं उनका डेटा बताने वाला हूं। और इस वीडियो का एंड आते आते मैं आपको ये बात प्रूव कर दूंगा कि कंट्रोवर्सी, बॉयकॉट और बॉक्स ऑफिस आपके हाथों में तो बिल्कुल भी नहीं होता। ये सिर्फ आपके दिमाग को मैनिपुलेट करने की एक टेक्निक है जिसकी वजह से आपके दिमाग में एक बात को इंजेक्ट किया जाता है कि भाई ये मूवी तो देखनी ही पड़ेगी कि क्यों इस मूवी के बारे में इतनी बातें की जा रही हैं। इस पूरे ब्रेन वॉश का सबसे पहला स्टेप है कंट्रोवर्सी। इसमें मूवी रिलीज होने से पहले मूवी का टीजर या ट्रेलर आता है जिसमें जानबूझकर कुछ ऐसी चीजें ऐड की जाती हैं जिससे लोग इमोशनली या मेंटली जुड़े हुए हों। ये अटैचमेंट कैसे भी हो सकती है, ये कोई कलर भी हो सकता है, ये किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को हाईलाइट करने वाली मूवी हो सकती है या adipurush. जी हाँ, adipurush इसकी सबसे बड़ी एग्जाम्पल है क्योंकि किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि वो हनुमान जी को ऐसे देखेंगे, माता सीता को ऐसे, रावण को ऐसे और प्रभु श्री राम को ऐसे। इसके बाद आता है बॉयकॉट, और ये पॉइंट सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पॉइंट उतना ही खास है जितना यूट्यूबर्स के लिए आजकल adipurush, क्योंकि सारे व्यूज तो adipurush की झंड करके ही आने वाले हैं।
बात तो सही है।
बॉयकॉट में कंट्रोवर्सी के सब्जेक्ट को उठाकर ट्विटर पे ट्रेंड चलाया जाता है, जैसे कि hashtag Laal Singh Chaddha, hashtag boycott Pathaan, hashtag justice for Kerala, hashtag boycott Adipurush. इसके बाद मूवी को मीडिया और पब्लिक की अटेंशन मिलनी शुरू हो जाती है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो अटेंशन पॉजिटिव है या नेगेटिव। अलग अलग स्टेटमेंट दिए जाते हैं, एक्टर्स वीडियो शेयर करते हैं जिसमें वो बोलते हैं कि जो उन्होंने बनाया है वो एक्चुअल हिस्ट्री है, इनजस्टिस है, पर इसके बारे में कोई भी पेपर प्रूफ नहीं दिखाया जाता जिसको हम देखकर ये यकीन कर सके। ये सब इसीलिए किया जाता है ताकि मूवी के बारे में जो भी नेगेटिव पॉजिटिव मुद्दा है वो आम जनता की बातचीत का मुद्दा बन सके। इसके बाद आता है बॉक्स ऑफिस। कंट्रोवर्सी और बॉयकॉट का इंपैक्ट आपको बॉक्स ऑफिस में देखने को मिलता है। एक बात को पब्लिक के दिमाग में इतना ज्यादा इंजेक्ट किया जाता है कि उस एक मूवी को देखने के लिए पब्लिक टूट पड़ती है और वो मूवी छप्पड़ फाड़ कमाई करती है। इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल है पठान। पठान मूवी के एक सॉन्ग में दीपिका की एक ड्रेस के इशू को पब्लिक से लेकर पॉलिटिकल लेवल तक इतना ज्यादा उठाया गया कि रातों रात दीपिका की एक ड्रेस नेशनल इशू बन चुकी थी और भाई न्यूज चैनल पे हमको पूरा पूरा दिन यही देखने को मिलता था।
Think that this is a national issue.
इन तीनों पॉइंट्स का इस्तेमाल सबसे ज्यादा चार सौ पाँच सौ करोड़ की फिल्में या प्रोपागेंडा फिल्मों के लिए किया जाता है। मैं यहाँ एक मूवी को हाईलाइट करना चाहता हूँ, adipurush. adipurush का सबसे पहले एक टीजर आया था जिसको देखकर भाई कोई उस मूवी को बॉयकॉट करने की मांग करेगा ही करेगा, क्योंकि मैं भी एक वही सेम फीलिंग मुझे भी आई थी जब मैंने उस मूवी का टीजर देखा था। पब्लिक मूवी के वी एफ एक्स और करैक्टर की लुक्स को लेके इतना गुस्से में थी कि ट्विटर पे ट्रेंड चलने लगे कि बॉयकॉट क्या, इस मूवी को तो रिलीज ही नहीं होना चाहिए। पब्लिक सड़कों पे आ चुकी थी जब उन्होंने प्रभु श्री राम को ऐसे देखा। जब भी हम भगवान राम के बारे में सोचते हैं कुछ ऐसी इमेज हमारी आंखों के सामने आती है, पर जब हमको कुछ ऐसा देखने को मिले तो
ये क्या है?
इतना सब होने के बाद भी टी सीरीज के मालिक ने मूवी के डायरेक्टर को करोड़ों की कार गिफ्ट कर दी, क्योंकि उनको पता था कि भाई ये नेगेटिव रिस्पॉन्स भी उनके फेवर में ही आने वाला है। मुझे ये देखने के बाद कोई भी हैरानी नहीं होगी कि adipurush हजार बारह सौ करोड़ की कमाई कर ले, क्योंकि भाई इसको बेचा ही ऐसे जा रहा है। तुमको क्या लगता है कंट्रोवर्सी, बॉयकॉट और बॉक्स ऑफिस वाला ये फॉर्मूला adipurush के कितना ही काम आने वाला है, कमेंट्स में बताओ। वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना भाई, शेयर कर देना and don't forget to subscribe my channel.